स्वागत है आपका करंट अफेयर विद Akarsh में। आज हम जानेंगे बजट से जुड़े हुए टॉप 50 क्वेश्चन आंसर के बारे में, जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलते हैं पहले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर वन, बजट शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? सही आंसर है option number A, French. Budget शब्द की उत्पत्ति फ्रेंच भाषा के बोगेट शब्द से हुई है। क्वेश्चन नंबर टू, बजट शब्द का अर्थ क्या होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चमड़े का थैला। बजट शब्द का अर्थ चमड़े का थैला होता है, क्योंकि इससे पहले बजट चमड़े के थैले में ही पेश होता था। क्वेश्चन नंबर थ्री, भारतीय बजट व्यवस्था का जनक किसे कहा जाता है? सही आंसर है option number D, James Wilson. James Wilson को भारतीय बजट व्यवस्था का जनक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, भारत में पहला बजट कब पेश किया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 18 फरवरी 1860। भारत का पहला बजट 18 फरवरी 1860 को पेश किया गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव, भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? सही आंसर है option number A, James Wilson. James Wilson ने भारत का पहला बजट 18 फरवरी 1860 में पेश किया था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, बजट शब्द का प्रयोग संविधान के किस भाग में मिलता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं, क्योंकि बजट शब्द का प्रयोग संविधान के किसी भी भाग में नहीं मिलता है। क्वेश्चन नंबर सेवन, संविधान में बजट शब्द की जगह किस शब्द का प्रयोग किया गया है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, वार्षिक वित्तीय विवरण। संविधान में बजट शब्द की जगह वार्षिक वित्तीय विवरण का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर एट, वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का प्रयोग संविधान के किस अनुच्छेद में हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 112। अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का प्रयोग किया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन, किस वर्ष रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 1924। 1924 में रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर टेन, किस समिति की सिफारिश पर रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एकवर्थ समिति। एकवर्थ समिति की सिफारिश पर रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर इलेवन, एकवर्थ समिति के अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है option number B, sir William Acworth. Sir William Acworth Acworth समिति के अध्यक्ष थे और ये इनकी तस्वीर।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, एकवर्त समिति का गठन कब हुआ था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 1920। एकवर्त समिति का गठन 1920 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस वर्ष रेल बजट को आम बजट में विलय किया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 2017। 2017 में रेल बजट और आम बजट का विलय कर दिया गया। अब बजट के साथ ही रेल बजट भी पेश होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत सरकार का कौन सा मंत्रालय बजट तैयार करता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी वित्त मंत्रालय। वित्त मंत्रालय बजट तैयार करता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, स्वतंत्र भारत का पहला बजट कब पेश हुआ? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 26 नवंबर 1947। 26 नवंबर 1947 को भारत का पहला, स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया गया। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? सही आंसर है option number B R K Shanmukham Chetty. R K Shanmukham Chetty ने स्वतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था और ये इनकी तस्वीर। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, भारत का पहला आर्थिक सर्वेक्षण कब पेश किया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1950 से उन्नीस सौ इक्यावन। उन्नीस सौ पचास से उन्नीस सौ इक्यावन के बजट में पहली बार आर्थिक सर्वेक्षण पेश किया गया था। क्वेश्चन नंबर एटीन, केंद्रीय बजट कौन पेश करता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी वित्त मंत्री। वित्त मंत्री ही केंद्रीय बजट पेश करती हैं। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे? सही आंसर है option number C R K Shanmukham Chetty. R K Shanmukham Chetty Bharat के पहले वित्त मंत्री थे और स्वतंत्र भारत का पहला बजट भी इन्होंने ही पेश किया था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारत के वर्तमान वित्त मंत्री कौन है? सही आंसर है option number D Nirmala Sitharaman. Nirmala Sitharaman ji Bharat की वर्तमान वित्त मंत्री हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, गणतंत्र भारत का पहला बजट किसने पेश किया था? Question number answer number A John Mathai. John Mathai ने गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया था और ये जॉन मथाई की तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, भारत में गणतंत्र की स्थापना के बाद पहला बजट कब पेश हुआ? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 28 फरवरी 1950। 28 फरवरी 1950 को जॉन मथाई ने गणतंत्र भारत का पहला बजट पेश किया।
क्वेश्चन नंबर 23, स्वतंत्र भारत का पहला बजट कितने महीने का था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए सात। स्वतंत्र भारत का पहला बजट सात महीने का था। क्वेश्चन नंबर 24, भारत का पहला केंद्रीय बजट कितने रुपए का था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए एक सौ सत्तानवे दशमलव तीन नौ करोड़। एक सौ सत्तानवे दशमलव तीन नौ करोड़ का भारत का पहला केंद्रीय बजट था। क्वेश्चन नंबर 25, भारत के पहले बजट में कितने प्रतिशत रक्षा के लिए था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी छियालीस प्रतिशत। भारत में रक्षा के लिए छियालीस प्रतिशत था पहला बजट, जो बानवे दशमलव सात दो करोड़ रुपए था। क्वेश्चन नंबर 26, भारत के पहले केंद्रीय बजट में किस वर्ष तक भारत और पाकिस्तान की एक ही मुद्रा रखने का फैसला लिया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 1948। 1948 तक भारत के पहले बजट में पेश किया गया कि भारत और पाकिस्तान की मुद्रा एक ही होगी। क्वेश्चन नंबर 27, सबसे लंबे समय तक बजट भाषण देने वाली वित्त मंत्री कौन है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी निर्मला सीतारमण। 2017 में निर्मला सीतारमण जी ने अपना बजट भाषण दो घंटा चालीस मिनट का दिया था, जो अब तक का सबसे लंबा बजट भाषण है। क्वेश्चन नंबर 28, शब्दों के अनुसार सबसे बड़ा बजट भाषण किसने दिया था? सही आंसर है option number D doctor Manmohan Singh. Doctor Manmohan Singh ने उन्नीस सौ इक्यानबे में 18,700 शब्दों का सबसे बड़ा बजट भाषण पेश किया था। क्वेश्चन नंबर 29, शब्दों के अनुसार सबसे छोटा बजट भाषण किसने पेश किया था? सही आंसर है option number A Hirubhai M Patel. Hirubhai M Patel ने शब्दों के अनुसार सबसे छोटा यानी 800 शब्दों का बजट भाषण दिया था। क्वेश्चन नंबर 30, सबसे ज्यादा बार बजट पेश करने वाले वित्त मंत्री कौन है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी मोरारजी देसाई। सबसे ज्यादा बार 10 बार मोरारजी देसाई ने बजट पेश किया था और इनके बाद पी चिदम्बरम जी हैं जिन्होंने 9 बार बजट पेश किया था। क्वेश्चन नंबर 31, 28 फरवरी 1973 का बजट किस वित्त मंत्री ने पेश किया था जिसे काला बजट कहा गया? सही आंसर है option number D Y B Chauhan. Y B Chauhan ने 28 फरवरी 1973 का बजट पेश किया था जिसे काला बजट कहा गया था। इस बजट में 550 करोड़ रुपए का बजट घाटा था, जिस वजह से इस बजट को काला बजट कहा गया। क्वेश्चन नंबर 32, बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी? सही आंसर है option number B Indira Gandhi. Indira Gandhi budget पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री थी।
क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, भारत की पहली महिला वित्त मंत्री कौन थी? सही आंसर है option number B Indira Gandhi. Indira Gandhi Bharat की पहली महिला वित्त मंत्री थी, लेकिन ये पूर्णकालिक वित्त मंत्री नहीं थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, भारत की पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री कौन थी? सही आंसर है option number A Nirmala Sitharaman. Nirmala Sitharaman ji Bharat की पहली महिला पूर्णकालिक वित्त मंत्री हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए कितने प्रधानमंत्रियों ने बजट पेश किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए तीन। तीन प्रधानमंत्रियों ने प्रधानमंत्री पद पर रहते हुए बजट को पेश किया, जिसमें जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी जी हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, भारत में कौन से वित्त मंत्री भारत के राष्ट्रपति बने? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों, यानी प्रणब मुखर्जी और आर वेंकटरमन जी भारत के ऐसे वित्त मंत्री हैं जो आगे चल के राष्ट्रपति बने। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, आरबीआई के कौन से गवर्नर भारत के वित्त मंत्री बने? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी ए और बी दोनों। सी डी देशमुख और डॉक्टर मनमोहन सिंह आरबीआई के ऐसे गवर्नर हैं जो आगे चल के वित्त मंत्री बने, जिसमें सी डी देशमुख जी आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर और स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, भारत के कौन से वित्त मंत्री भारत के प्रधानमंत्री बने? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। Morarji Desai, doctor Manmohan Singh, Chaudhary Charan Singh, VP Singh, I K Gujral, ये सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, कौन से वित्त मंत्री भारत के उपराष्ट्रपति बने? सही आंसर है option number A R Venkataraman. R Venkataraman ऐसे वित्त मंत्री थे जो आगे चल के उपराष्ट्रपति बने और उपराष्ट्रपति के बाद इन्होंने राष्ट्रपति का भी पद संभाला। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक फरवरी 2024 को कितनी बार बजट पेश किया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी छठी बार। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने एक फरवरी 2024 को लगातार छठी बार बजट पेश किया और ये इनकी तस्वीर है। क्वेश्चन नंबर 41, भारत का कौन सा बजट पेपरलेस बजट था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी बजट 2021-2022 भारत का पहला पेपरलेस बजट था जिसे निर्मला सीतारमण जी ने पेश किया था। क्वेश्चन नंबर 42, कितनी बार संसद में पेपरलेस बजट पेश हुआ? सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए चार बार। संसद में चार बार पेपरलेस बजट पेश हुआ है जिसमें 2021, 2022, 2023 और 2024 के बजट शामिल हैं।
क्वेश्चन नंबर 43, बजट कितने प्रकार का होता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी तीन। बजट तीन प्रकार का होता है, संतुलित बजट, अधिवेशित बजट और घाटा बजट। क्वेश्चन नंबर 44, भारत में शून्य बेस बजट का प्रयोग कब हुआ? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी उन्नीस सौ सत्तासी। उन्नीस सौ सत्तासी के बजट में पहली बार शून्य बेस बजट का प्रयोग किया गया। क्वेश्चन नंबर 45, किस वर्ष से भारत का बजट 1 फरवरी को पेश होने लगा? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2017। 2017 से 1 फरवरी से बजट पेश होने लगा। क्वेश्चन नंबर 46, वोट ऑफ काउंटर को और किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, मिनी बजट और अंतरिम बजट। वोट ऑफ काउंटर को मिनी बजट और अंतरिम बजट के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 47, किस वर्ष जेंडर लिंक बजट स्टेटमेंट भारत में के बजट में दिखाया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 2005-2006। 2005-2006 के बजट में पहली बार जेंडर लिंक बजट स्टेटमेंट को भारत के बजट में दिखाया गया। क्वेश्चन नंबर 48, किस वित्त मंत्री ने अपने जन्म दिवस पर बजट पेश किया था? सही आंसर है option number C Morarji Desai. Morarji Desai ने अपने जन्मदिन पर बजट पेश किया था। बजट इससे पहले फरवरी के आखिरी दिन पर पेश होता था, जो 29 फरवरी इनका जन्मदिन था, जो 4 साल में एक बार आता है। क्वेश्चन नंबर 49, आर्थिक सर्वेक्षण को किस वर्ष बजट से अलग कर दिया गया? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी 1964। 1964 में आर्थिक सर्वेक्षण को बजट से अलग कर दिया क्योंकि ताकि बजट को अच्छे से समझा जा सके। क्वेश्चन नंबर 50, पहली बार किस देश ने बजट पेश किया था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी इंग्लैंड। पहली बार इंग्लैंड ने 1760 में बजट को पेश किया था। थैंक यू वेरी मच। अगर आप लोगों को ये वीडियो सेशन पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको सबको जय हिंद।